असलाम वालेकम दोस्तों की हाल चाहले आज बहुत इंफार्मेटर वीडियो लेके आया गोल्डन टेंपल दे रिलेटेड दस फैक्ट ने देखो थे जान दा देल बहुत गारदा पामे मैं मुसल्मान ही हैं लेकिन उते जान बहुत जान देल गारदा ते उनना देखांगे ग काल तक साहिव जी दी इमारत टेड़ी क्यों बनाएगी है अते हरमंदर साहिब उपर मौजूद इनना गुम्टियां दी गिनती उनने ही क्यों है अते इस तो इलावा श्री हरमंदर साहिब बारे दास अजेहन जान कर गया तो आटेना शेयर करांगे जो तुसी कदे नहीं स शुरू कर दे हां सबतों पहली जानकरी श्री हरमंदर साहिब जी दे पुईतर स्रोवर ना समंदत है जिस दे द्वाड़े उथे और वड़ा हर एक शर्दालू पर कर्मा करता है और पर कर्मा करते समय असी सोच देहां कि ए स्रोवर बिल्कुल चौरस बनाया होगा पर जहा नहीं है श्री हरमंदर साहिब जी दा पुईतर स्रोवर एक पासे 490 फुट अते दुजे पासे 500 फुट है दुनिया दे विच जोदो वी कोई निर्मान कीता जानता है ता उसनु वास्तु शास्तर दे अनुसार बनाया जानता है जिस विच उत्तर पश्यम पूर्व दखन इसान कोण अगनी कोण वाटर कोण इननुत्यान विच राके बनाये जन्देहन जोके लोकां दुआराच राया एक परम ही है श्री दर्बार साहिब जी दे श्रोवर दे चारे कोणने ना उत्तर विच ना दखन विच ना पूर्व ना पच्छम अते ना अगनी कोण विच चौर सन पते इस तो इलावा ना इसान कोण ना प्रिथवी कोण ना जाल कोण विच रा श्री दर्बार साइब दे श्रोवर सारे परमतों मुख तबनाया गया है इत्ते कोई वास्तु शास्तर नहीं है जो सानु वी इना वेमा तो उपर उठणी परेर्दा है श्रीहर मंदर साहिब जिस समय निर्माण होया सी उनना समय विचे हर एक मंदर दा निर्माण सूर्ज न मुख राक्य किता जानता सी जिस कारन तुसी अज़ भी देखते हो दुनिया दे हर एक एतिहासक हिंदू मंदर दा मूँ चड़ दे सूर्ज वाल होगा पर श्रीहर मंदर साहिब जिदा मूँ सूर्ज तो उल्टे पासे रख्या गया है मतलब सूर्ज हर मंदर साहिब दे बिलकुर पिश्यो जड़दा है इसलिए सिखान ले साब तो जो पहली है केरना हन उग गुर बाणी विए जान दिया हन तुसी नोट किता हुएगा कि दुनिया दे हर एक गुर्दवारे दे समने वाले पासे निशान साहिब लगा होंता है पर श्रीदर बार साहिब जी दे पिछे निशान साहिब लगा है इस पिछे दा कान जानना भी बहुत जुरूरी है तुसी सबने पाणी वड़े जहाईता जुरूर देखे होंगे जिना दे अगे चंडाल गया होंदा है इसे तरहां जेकर तुसी इस वीडियो वेच आपनी अखानों दो सेकंड ली बांद करके खोलो ता तो हनों भी एक जहाज पर तीद होगा जिस दे अगे निशान साहिब चूर रहे हन इस तरहां दर्बार साहिब दा एजहाज है जो सानू इस पावसागर तो पार करूंदा है श्री दर्बार साहिब जीदी पर करमा आते पुटर स्रोवर उपर जो बाबा बुड़ा जीदी बेरी है इस जगह दे सामने महाराजार जी सिंग जीदा बुंगा होंदा सी जिसनों बुंगा महाराजार जी सिंग केंदे सान इते हासकार दस दे हन की श्री दर्बार साहिब दे निडे निडे ही 84 बुंगे होंदे सी जो समय दे नाल नाल कुझ सांब नाकार्न करके नस्ट हो गए अते कुझ खुद नस्ट कर दते गए जिन्ना दे हों दे सबूत आज भी मिल दे हन जुमें कुछ समा पहला होई खुदाई दो रान मिले सान मजूदा समय विच सारे बुंगे तोड़ दते गए हन होने केवल एक बुंगा मजूद है ओ है बुंगा रामगडिया जिसनों तुसी लंगर हाल बाड़े पास्यों जाके देख सकते हो दुनिया दे जिन्ने भी हिंदू मंदर जा क्रिस्चन तरमदे जो चर्च हन उतारती तो थोड़े उचे बनाए जान दे हन हिंदू तरमदे लागपा के सारी जास मंदरा विच जान ले पौड़िया चानिया पेंदी हन जिन्ना दी गिंड़ती एक दो तो लेके सो तो वी वद होंदी है उते श्रीहर मंदर साहिब अजेहा इतिहासी को दुआरा है जो ग्राउंड लेवल तो नीवा है जो श्रीहर मंदर साहिब विखे और वाड़े शर्दा लुआ परती निमरता दा प्रकटावा कर दी है इस तो इलावात उसी सब दरबार दे चार दरवाजयां बरे भी जान दे होगे जिस दा अर्थ है इते हारेक तरमली दरवाजये खुले हन इसे कोई वी ग्रीब आवे जा अमीर सब दा सतकार पराबर कीता जान दा है सब तो इंट्रस्टिंग गल ए है कि इते चार दरवाजयां नों कदी भी बांध नहीं कीता जान दा ये चोवी गंटे सत्ते दिन खुले रेंदे हन शरी हरमंदर साहिव जी दा गंटा शरी अकालतक साहिव जी तो नीमा क्यों है इस पिछे दावी कारण है शरी हरमंदर साहिव दरवार साहिव दा गंटा शरी अकालतक साहिव तो नीमा बनाया गया है शरी हर्मंदर साहिव के मजूद हर एक इट दा अपना मतलब अते इतहास है शरी दर्बार साहिव दा जो गुम्ट बनाया गया है वो इसकारन काल तक साहिव तो निवा है क्योंकि ए निमर्ता दा पर तीग है शरी हर्मंदर साहिव ता तुसी सारे गये होगे अते उथे मजूद शरी अकाल तक साहिव जी दे दर्शन भी जुरूर किते होंगे पर की कदे तुसी इत्यान देता शरी अकाल तक साहिव जी दी इमार्ता थोड़ी टेटी बनाई गया है शरी हर्मंदर साहिव वालनू बिल्कुल सिद्धी नहीं है कि तुसी इस पिशेदा लोजिकी जान दे हो अकाल तक साहिव तो जदो जसेदार साहिव कोई फुर्मार्स नम्दे हन ता उथो दर्बार साहिव दे दर्शन होंदे हन मतलब दर्बार साहिव वालत त्यान करके फुर्मार्स नम्दे हन पर दरबार साहिब दे अंदरो कालतक साहिब दे दर्शन नहीं हुंदे जिस दा मदलब है तरम दे अगे राजनिती फिक्की है क्योंकि श्री दरबार साहिब दी इमार्त तरमनू अते श्री अकालतक साहिब जी इमार्त राजनिती नुदर संधी है इस तो इलावा कालतक साहिव दी इमार्द टेटी होन दा एवी कारण है कि जदो शरी अकालतक साहिव नो मथा टेक दे हां ता साथी पिठ शरी दरबार साहिवाल नहीं होन दी इसे तरह दुनों पासे मथा टेक दे किसे पासे प्रॉपर पिठ नहीं होन दी श्रीदर्बार साहिब दी मार्द पर मौझूद तुसी ए शोटियां गुम्टियां जुरू देखिया हून गियां ए गुम्टियां पस एमे नहीं पड़ा जागी जां एना पिशे भी एक इंपोर्टनेट लॉजिक है ए गुम्टियां दी गिनती दोनों पास से सज्जी आते खब्बे उन्नी उन्नी है जो दो श्रीदर्बार साहिब जीदा प्रकाश होंता है उस समय कदे त्यांते हो श्रीदर्बार साहिब जीदे एक कांगो पर उन्नी लाइना होंदी हान इस तरह उन्नी लाइना एक पासे अते उन्नी लाइना दुजे पासे इस तरह एक श्रीगरू गरन साहिव जीदा प्रकाशी है अग्ये वदन तो पहला एक शोड़ी जही बेंती है कि चैनल नूँ सब्सक्राइब कर लो इस नाल साननों बहुत मोटिवेशन अते मदद मिल दी है नाल दी नाल अपने कीमती कुमेंट अते लाइक भी जुरूर देओ उन्नी देदा के दोरान श्रीग घरमंदर साहिव दरबार साहिव दी मारतन पांसो केलो सोने नाल रेनोवेट किता गया सी इस पर कार श्रीदर बार साहिव जी विखे पूर्ण तोरते चौवी केरड़ दा शुद्ध सोना वरतन आगया सी आज इस सोने दी कीमत एक सो तीक रोड रपेत वी वद है इस रेनोवेशन पार्त देखोने कोने तो आये निपन आर्टेस्ट द्वारा किती गई सी इस रेनोवेशन 1995 में तो स्टार्ट हो के चार साल चली अते 1998 में नो ए मुरम्मत दा काम पूरा होया पिशे ते हास दी गाल करिये ता सब तो पहला महराजा रंजी सिंग जी ने हर मंदर साहिव नो सोने ना कवर करवाया सी एक अलट थारा सो तीदी है उस समय भी दुनिया दे कई किलाकर इस सोने दी से वाली बढ़ाये गए सन की तुसी जानते हो श्री दर्बार साहिव अमरे सर विखे अर्दास किन्नी वर किती जानती है जे पता है ता कुमेंट करके जरूर दसे हो श्री हर्मंदर साहिव दर्बार साहिव विखे एक जा दोवा नहीं बलके शेवर अर्दास किती जानती है सबतों पहली अर्दास अमरे तवेले श्री गुरू गरन साहिव जीदे प्रकाश उपरांत किती जानती है दुजी अर्दास आसा जी दी वार दे कीर्टन तो बाद, पूग पॉण तो बाद कीती जान्दी है, तीजी अर्दास बारा वजे अनांद साहिब जी दे पाठ करनू परंद कीती जान्दी है, चोथी अर्दास तिन वजे आरती दा कीर्टन कीता जान्दा है, आरती दी बाण पढ़ी जान दी है इस पिशोरदास किती जान दी है फिर पंजमी अरदास शामनु रहरास अजे पाठ्ट परंद किती जान दी है रजी हरमंदर साहिब दरबार उसे आंटर हुंदे हां ता देख देहां कि उते कीरतन खब्बे पासे हुंदा है जादे का दुनिया दे सारे कुर्दवारें आंतर सज्जे पासे कीरतन कीता जानता है अमीद है तो अन्नु आज दी ये वीडियो पसांद ही हुएगी जिए वीडियो चंगी लगे ता अपने केम ते सुझा कमेंट बॉक्स विजी जरूर देओ आते दस्यों के नेक्स्ट वीडियो पकिस टॉपिक देपने इस दे नार नार से वीडियो नू लाइक दे शेयर भी जरूर करें हो दोसो इस याई दी बहुत ही इंफार्मेटिव वीडियो अच्छा बहुत सारे फैक्ट आज पता चला के हरम अंदर साहब यानि के जन्नों गोल्डन टेंपल वीकेंदे ने इन दे बारे बहुत सारे कॉंसेप्ट सब तो पहला है के इस सुरेज दे आपूज एच्छाफ तो मतलब करने जिविए मस्लमानां या मस्जदा हुं दिया रोज़ाना चाढ़ दे पासे मतलब कि खाना काबश जाम ने सीओ में जाड़ी जड़े ने न ₹ँ राख ए शमाल मश्रक मगरब शमाल जनूब नो राके ते ओ मतलब के बेलकुल खाना काबा दी तरफ करके उना दे मू रखे जाने ने बेलकुल सेम गुर्दवारे दा भी इस तरह दा अमरत सर या सोरी सीरी अमरत साभ या गोल्डन टैंपल दा फिर इनने अख्या के 500 किलो सोना थे लोगे भी कहने ने के इंडिये तो ज्यादा है फिर तीसरी फैक्ट जड़ा है तीसरा फैक्ट के इंदे चार दर्वाजे ने ते चारां दर्वाजे हैं जो यानि के मुसलमाना दा एक दर्वाजा एक सिखां दर्वाजा एक साइयां दर्वाजा एक हिंदुआं दर्वाज यानि का सारे द्रम्दे लोगों तो खुजर साकते ने बहुत प्यारी गाले बहुत प्यारी ही गाले फिर इन्दा जड़ा सरोवर यानि कि मैं यह जो ड्रॉन कैमरियां जो वीडियो वगरा वेड़ा थी मैं समीं जाती कि बेलकुल 4 से लेकिन वह एक तरफ ज्यादा एक जितने मीने वह ग्राउंड लेवल तो उन पर बनाए जाने ने ता कि का नो बारश दा पानी वगारा जड़ा इत्थे आवे तो मस्जच यहां किसे भी मतलब के होली प्लेस देवेचे दाखल ना हो सके जब कि अजड़ा करतार पूर सहाब है इत्थे भी वह ग्राउंड ल सिख लोग एक पवित्तर पानी मान देने यानि के हित्थों केंदेने के सानु शफा मेल दी है बड़ी ही प्यारी इंट्रस्टिंग वीडियो थी दोस्तों बहुत अच्छा लगा मिन्हों इंदे दो गेटां दे नाम ते याद ने एक गेट दा नाम गंटागर ते एक दा सामें धड़ा दर्वादा धड़ाः टी एच ए डी ए थड़ा धर्वादा न जिकार के है वेओ मैं पड़े सी किसे वेले छे ते बाकी दो दर्वादां ने मिन्हों नाम नीपता तुसी दोस्तों क्मेट मिन्हों दूरुर्ट स्याजे फिर ऑं इंदे उप्ते जड़े उन वाव दैट्स ग्रेड बहुत इंफार्मेटर वीडियो थी दोस्तों इन अधर चैनल में सब्सक्राइब करना तिम मेरे चैनल में सब्सक्राइब कारी दे आज बहुत प्यारी वीडियो से मेलने हैं नमी वीडियो चे अला हाफिज